Hi guys welcome back to our channel crunch baby कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो ये है मेरी preperation video आज की, जो ये शाम को या रात में आएगी। तो मैंने यहाँ पर दिया, देखिए लिया है एक थिक सॉसर कितना थिक है और कितना बड़ा है। और इसको मैं ब्लैक पेस्ट से कोट कर लूँगी पूरा और इसे धूप में सुखा लूँगी। देन उसके बाद ये क्रंच करूँगी, ठीक है? तो चलिए let's make the magical paste मेरा जो कि बहुत फेवरेट हो चुका है, पता नहीं क्यों बट ये बहुत टेस्टी लगता है अर्दी भी लगता है बहुत ज़्यादा और मिक्स है सारी चीज़ें इसमें। मतलब इसमें सारी ही स्लेट पेंसिल ब्लैक वाली बार और सेल स्टोन ब्लैक सारा इसमें आइटम मिक्स है। तो इसको ना अच्छे से पेस्ट बना लेंगे एंड देखिए कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। तो इसको अच्छे से मैं कोट कर लूँगी और धूप में रख दूँगी। जैसे मेरा एक आपने देखा होगा पहले प्रीवियस वीडियो में मैंने एक सॉसर क्रंच किया था जिसमें मैंने वाइट कोट किया था, ठीक है? तो उस टाइम पे मेरे पास ब्लैक वगैरह या रेड सेल स्टोन वगैरह था नहीं तो इसलिए मेरे को वाइट से करना पड़ा था। मैंने स्लेट पेंसिल के पेस्ट से क्रंच किया था उसके पेस्ट से। तो आज मेरे पास ब्लैक है तो मैं उससे क्रंच करूँगी एंड आपको टेस्ट बताऊँगी कि ये कैसा लग रहा है। देखिए कितना ज़्यादा यम्मी लग रहा है, मन हो रहा है पेस्ट ही खा लूँ सारा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि क्या मैं पेस्ट का क्रंच करूँ, मतलब साउंड नहीं आएगा बट बहुत अर्दी लगता है, बहुत ज़्यादा। तो फाइनली मेरा पेस्ट बन गया है, मैं स्मूथ नहीं करना चाहती हूँ, ठीक है। नाउ अभी मैं आपको इसको पूरा कवर करके टेन दिखाती हूँ, ठीक है। इसको मैं अच्छे से, क्योंकि बहुत मैसी हो जाएगा आप लोगों के सामने, तो पहले मैं इसे कवर कर लेती हूँ, देन उसके बाद देखिए ऐसे मैं पूरा इसे ब्लैक कोट कर दूँगी और जो बचेगा वो मैं अच्छे से लगा दूँगी, ठीक है। तो मिलती हूँ इसको पूरा कोट करने के बाद। देखिए कितना रेड पे, पता नहीं क्यों रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। मतलब क्ले का ब्लैक आइटम्स के साथ क्रंच करिए, चाहे वो पाउडर हो कुछ भी हो, ये बहुत टेम्पटिंग लगता है। सीरियसली मेरे को अच्छा नहीं लगता है सेल, मतलब कोई भी slate item, but black one of my favourite till now. और किस किस का ब्लैक फेवरेट है प्लीज़ कमेंट में बताइएगा, और मेरी प्रिपरेशन कैसी है वो भी बताइएगा कमेंट में। और शाम को इसका क्रंच आएगा, चलिए मैं इसको कोट कर लेती हूँ, तब आपसे मिलती हूँ। तो गाइस देखिए मेरा ये हो गया है और ये मैंने वाइट एस पीस को ही ब्लैक कोट कर लिया है और ये दो मैंने टेराकोटा दिया लिए हैं एंड एक नॉर्मल दिया है। तो इसका वीडियो शाम तक आएगा। अगर ये वीडियो पॉसिबल नहीं हो पाया तो मैं दो पार्ट में इसे डालूँगी, ठीक है। मैं अब ज़्यादा वीडियो लॉन्ग नहीं रखूँगी क्योंकि ज़्यादा वीडियो लॉन्ग होने में पता है मुझे ही प्रॉब्लम होती है, तो मैं अब शॉर्ट शॉर्ट ही वीडियोस रखूँगी। एक मेरी आएगी 10 से 11 मिनट की और दूसरी आएगी 5 से 6 मिनट की, ठीक है। अगर ये वीडियो ज़्यादा लंबी जाएगी 10 मिनट से तो इसे मैं टू पार्ट में डिवाइड कर दूँगी। तो चलिए मैं इसे धूप में सूखने के लिए रख देती हूँ और मिलती हूँ क्रंच टाइम में। Bye bye, love you all and thank you.